हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करूँगी कबाड़, जो कि हमारे घर में से रसोई घर से निकलता ही रहता है, तो उसको कबाड़ समझकर आप बिल्कुल भी ना फेंकें, उनमें प्लांट ग्रो करें। सभी प्लांट बहुत ही अच्छे से चलते हैं और दो से तीन साल उन कबाड़ को कुछ भी नहीं होता है, चाहे वो तेल के डिब्बे हों, बोतलें हों, किसी भी प्रकार का कोई भी कंटेनर हो, कोई भी जो आपको लगता है कि वेस्ट है, आपको कूड़े में फेंकना है, उस सभी का आप यूज़ अपने garden में कर सकते हैं। और ये जो है सभी बहुत ही अच्छे से चलेंगे, चाहे वो टूटी हुई मटकी क्यों ना हो, टूटे हुए डाबर के डिब्बे वगैरह आते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे रसोई घर से निकलती रहती हैं। तो आज मैं आपसे वही शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो में बने रहिए। और वीडियो अगर पसंद आए फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये है सबसे पहले जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ मेरे garden का सबसे पहला कबाड़, वो है ये डाबर का डिब्बा, जो च्यवनप्राश का डिब्बा आता है वो है। और ये बहुत समय से फ्रेंड्स ये प्लांट इसमें लगा हुआ है। आप देख सकते हैं प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी है। और ये कटिंग से लगा हुआ प्लांट है, स्नेक प्लांट मैंने इसमें लगाया हुआ है। आप देखिए कितने अच्छे से ये प्लांट इसमें चल रहा है। और दोस्तों ये जो है चार से पाँच साल इनको कुछ भी नहीं होता है। बस आप थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि इसमें एक ड्रेनेज सिस्टम बनाइएगा जिसमें अच्छे से आप होल बनाइए और एक वेल्डन मिट्टी में आप अपने पौधे को लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये कबाड़ जो है हमारे रसोई घर में आए दिन ही मिलता रहता है। ये देखिए ये ऑयल की bottle है फ्रेंड्स और ये बिल्कुल टूट चुकी थी। इसमें मैंने देखिए ये स्नेक प्लांट लगा दिया है जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है और इसमें मैंने होल भी नहीं किया है दोस्तों, फिर भी ये पौधा बहुत ही अच्छे से चल रहा है। अगला देखिए फ्रेंड्स ये है ऑयल का डिब्बा और इस प्रकार के ये ऑयल के पाँच के लीटर वाले डिब्बे हमारे घर में आए दिन आते ही रहते हैं। उसमें लगा हुआ है मेरा देखिए फ्रेंड्स ये यूफोरमिलिया का प्लांट जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है और इसमें देखिए ये फूल इस तरीके के आते हैं रेड कलर के। और ये देखिए, और आप प्लांट की ग्रोथ देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है इस पौधे की। और ये भी कटिंग का लगा हुआ प्लांट है फ्रेंड्स, कटिंग से ये पौधा बहुत ही आसानी से लग जाता है। देखिए ये ऑयल का डिब्बा है। उस प्रकार फ्रेंड्स ये भी देखिए, ये भी ऑयल का ही केन है और इसमें लगा हुआ है ये सदाबहार, जिसमें देखिए फ्लावर भी आपको देखने को मिल रहे हैं। ये हाइब्रिड जो है है सदाबहार और इसमें फ्लावर बहुत ही खूबसूरत आते हैं और कलर भी बहुत ही प्यारे प्यारे इनमें देखने को मिलते हैं दोस्तों। और ये देखिए ये बिल्कुल टूट चुका था फ्रेंड्स, ये ऑयल का केन ही है, इसमें बिल्कुल टूटा फूटा हो चुका है ये। लेकिन देखिए फ्रेंड्स इसमें भी ये मॉसरोज का प्लांट है जो कि बहुत अच्छे से अभी फ्लावरिंग दे रहा है, तो मेरा मन नहीं हो रहा इसको फेंकने का। और देखिए इस छोटे से टूटे हुए डिब्बे में भी ये देखिए मॉसरोज के पौधे बहुत अच्छे से चल भी रहे हैं और ये फ्लावरिंग भी दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स अगर इस तरीके का कबाड़ आपके घर में आता है तो आप उनको बिल्कुल ना फेंकें, उनमें प्लांट ग्रो करें। ये देखिए ये जो डिब्बे हैं दोनों, ये मेरे टूट गए थे, बाल्टी है, इसमें लगा हुआ है ये पत्थर चट्टा का प्लांट। आप देख सकते हैं ग्रोथ कितनी अच्छी है इस प्लांट की और ये प्लांट भी इसमें बहुत ही अच्छे से चल रहा है। अगला पौधा फ्रेंड्स ये कैक्टस है। कैक्टस देखिए बिल्कुल जो बाल्टी होती है छोटी वाली वो बिल्कुल टूट चुकी है, लेकिन पौधा मेरा इसमें बहुत अच्छे से चल रहा है। मेरे garden में ऐसा बहुत सारा कबाड़ है फ्रेंड्स, तो आप जो है इसे कबाड़ समझ के मत फेंकिए, ये बहुत ही कीमती है। और ये देखिए ये भी बेकार का ही डिब्बा है, मेरे घर से निकला हुआ, जिसमें मैंने लगाया हुआ है सदाबहार का प्लांट फ्रेंड्स, और जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है। ये भी टूटी हुई बाल्टी थी फ्रेंड्स, इसमें एलोवेरा लगा दिया है। और ये भी देखिए टूटी हुई टोकरी थी फ्रेंड्स, इसमें मैंने कैक्टस लगा दिया।
ये भी मेरा पाँच लीटर का ऑयल का केन है, इसमें देखिए ये लगा दिया है मैंने स्नेक प्लांट। तो फ्रेंड्स मेरे garden में ऐसा अनगिनत कबाड़ है और ये देखिए ये भी बेकार ऑयल का केन है, इसमें ये लगा हुआ है कैक्टस और जो कि बहुत अच्छा चल रहा है। आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी है। यहाँ पर भी देखिए फ्रेंड्स ये पाँच लीटर का बेकार का डिब्बा है जिसमें लगा हुआ है गुलदाउदी। ये बेकार की टोकरी है फ्रेंड्स, इसमें लगी हुआ है मेरा गुलदाउदी जो कि सर्दियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है। और ये कट्टा है जो हमारे रसोई घर से निकलता है, उस कट्टे में लगाया हुआ है आटे का और उसमें फिर ये टोकरी के ऊपर रख दिया गया है। तो फ्रेंड्स ऐसा कबाड़ जो है आए दिन निकलेगा। अभी दीपावली आ रही है तो दीपावली में भी निकलेगा। ये देखिए ये भी मेरा ऑयल का ही केन है फ्रेंड्स। और ये देखिए ऑयल के केन में लगा हुआ है मेरा गुलदाउदी का प्लांट जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। और भी मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पे देखिए दो केन और हैं ऑयल की, ये देखिए ये भी ऑयल की केन है, ये भी ऑयल की केन है फ्रेंड्स। इसमें लगा हुआ है मेरा मैक्सिन पिटोनिया का प्लांट जो कि दोनों ही प्लांट मेरे बहुत अच्छे से चल रहे हैं। ये भी मेरा ऑयल का डिब्बा है टूटा हुआ, इसमें लगा हुआ है मेरा बास्केट प्लांट जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है, ये देखिए। और ये टूटा हुआ बके वो पॉट है फ्रेंड्स, प्लास्टिक पॉट टूट चुका है, लेकिन प्लांट देखिए बहुत ही अच्छे से इसमें चल रहा है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये भी ऑयल का केन है, इसमें भी गुलदाउदी लगी हुई है जो कि बहुत अच्छे से चल रही है। ये तो देखिए एक दही का डिब्बा है फ्रेंड्स, और दही के डिब्बे में मेरा लगा हुआ है क्लांचू का प्लांट। ये टूटी हुई बाल्टी है, इसमें भी क्लांचू का प्लांट लगा हुआ है मेरा। यहाँ देखिए फ्रेंड्स ये बेकार के आटे के ग्रो बैग हैं जिसमें लगे हुए हैं मेरे मॉसरोज के पौधे। ये बेकार रसोई घर का निकला हुआ डिब्बा है फ्रेंड्स, इसमें लगा हुआ है ये मेरा क्लांचू का प्लांट। ये देखिए ये भी निकला हुआ है रसोई घर का डिब्बा, इसमें लगा हुआ है मेरा कड़ी पत्ता। यहाँ पर ये बेकार का एक छोटा सा टावर जैसा बनाया हुआ है फ्रेंड्स बेकार की बोतलों से, ये देखिए। और मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए ये टूटी हुई मटकी है और टूटी हुई मटकी में मेरा मॉसरोज के प्लांट बहुत अच्छे से चल रहे हैं और बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग भी दे रहे हैं। और ये देखिए ये भी रसोई घर से निकली हुई टूटी बाल्टी है जिसमें मेरा कड़ी पत्ता लगा हुआ है और कड़ी पत्ता भी बहुत अच्छे से चल रहा है। फ्रेंड्स मेरे garden में ऐसा बहुत सारा मटेरियल है, भरमार है, क्योंकि मैं इस कबाड़ को फेंकती नहीं हूँ, मुझे नहीं लगता ये कबाड़ है और मैं इस कबाड़ को अपने garden में और ये देखिए फ्रेंड्स और भी है मेरे पास। ये देखिए ये है बॉटलें, दो लीटर वाली बॉटलें हैं और इसमें लगे हुए हैं ये मेरे सारे जेट प्लांट और जगह बहुत लंबे समय से बने हुए हैं फ्रेंड्स ये प्लांट मेरे इसमें देखिए। और ये बॉटलें आए दिन हमारे घर में आती हैं माजा की, कोला की, तो आप इनको बिल्कुल भी ना फेंकें। और ये देखिए ये भी दो लीटर की bottle है फ्रेंड्स। और देखिए मेरा प्लांट कितना हेल्दी है। फ्रेंड्स आप सोचते होंगे कि इस कबाड़ में जो है पौधे ग्रो नहीं करते हैं, तो मैं आपको बताऊँ ये कबाड़ में पौधे बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। ये मेरा कई समय से जो है इस तरीके से कबाड़ का यूज़ करती आ रही हूँ, तो एक अच्छा अनुभव है कि कबाड़ में प्लांट अच्छे से चलते हैं। ये देखिए ये तीन से चार साल की मेहनत है फ्रेंड्स जो कि मैं इन कबाड़ों में प्लांट ग्रो करते हुए आ रही हूँ। ये देखिए ये भी प्लांट देख के ही आप समझ जाएंगे इतना मोटा इसका स्टेम है। और ये लक्की प्लांट भी है फ्रेंड्स जेट, तो इसको जरूर अपने garden में लगाएं। ये भी एक लीटर की bottle है फ्रेंड्स। यहाँ पर भी देखिए ये सारी बॉटलें हैं, ये देखिए ये भी bottle है, ये देखिए। और दिखाती हूँ फ्रेंड्स बहुत सारा है मेरे garden में। तो कि ये देखिए, ये पूरा वॉल है फ्रेंड्स जिसमें ये कबाड़ रखा हुआ है। चाहे घर की टूटी हुई करवा चौथ की मटकियाँ हों, चाहे बेकार के सारे डिब्बे हों, बॉटलें हों, मैं कुछ भी नहीं फेंकती फ्रेंड्स, जो कि मुझे लगता है कि मेरे terrace गार्डन में इस्तेमाल हो सकता है या मैं उनमें प्लांट्स लगा सकती हूँ, तो मैं उन सभी का उपयोग जो है अपने garden में करती हूँ। तो ये बॉटलें मैं हमेशा ही आपसे शेयर करती रहती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, तो आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी कि अगर आपके रसोई घर से भी इस तरीके का कबाड़ अगर निकलता है, दिवाली आ रही है, तो बिल्कुल भी उनको ना फेंकें और उनका इस्तेमाल करें अपने garden में। और बहुत अच्छा लगता है इनमें प्लांट्स ग्रो करना। Thank you friends, bye, happy gardening. बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you friends.